Hello dear students, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। हमारी जो Librarian की सीरीज चल रही थी, जिसके अंदर हम Librarian मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो डिस्कस कर रहे थे, ये उसका नेक्स्ट लेसन है। तो आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि जो Librarian का कोर्स है वो सिर्फ हमारे चैनल पे ही बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको वॉच कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसको शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का इसका फ़ायदा मिल सके। तो जो आज का लेक्चर है वो आप कंप्लीट वॉच कीजिए, जिससे एग्जाम के अंदर आपके बहुत सारे क्वेश्चन हैं वो हमारी सीरीज़ से देखने को मिलेंगे। तो चलिए जो आज का लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। आज कौन-कौन से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम आपके लिए लेके आए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्लासिफिकेशन शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द की व्युत्पत्ति हुई है? तो क्लासिफिकेशन शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द की व्युत्पत्ति हुई है? क्लासेस, क्लासेज, क्लोज या फिक्शन। तो क्लासिफिकेशन शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? तो ये हुई है बी क्लासेज। क्लासेस, क्लासेज शब्द है लैटिन भाषा का, जिससे क्लासिफिकेशन की व्युत्पत्ति हुई है। नेक्स्ट है, द्विबिंदु वर्गीकरण में पुस्तक संख्या सूत्र में तत्व होते हैं। तो द्विबिंदु वर्गीकरण में जो पुस्तक संख्या है उनके सूत्र तत्व कितने होते हैं? चार, छः, आठ या दस। तो द्विबिंदु वर्गीकरण में पुस्तक संख्या सूत्र में तत्व होते हैं आठ। तो द्विबिंदु वर्गीकरण है उसमें जो पुस्तक संख्या के जो सूत्र में जो तत्व होते हैं वो आठ प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट है, द्विबिंदु वर्गीकरण के अनुसार पुस्तक वर्गीकरण के लिए तालिकाओं की संख्या होती है। तो जो द्विबिंदु वर्गीकरण है इसमें जो पुस्तक वर्गीकरण है उसमें तालिकाओं की संख्या कितनी होती है? तीन, पाँच, सात या नौ। तो द्विबिंदु वर्गीकरण के अनुसार पुस्तक वर्गीकरण के लिए तालिकाओं की संख्या पाँच होती है। नेक्स्ट है, द्वि वर्गीकरण में काल एकल के स्तर होते हैं एक, दो, तीन या चार। तो द्विवर्गीकरण में काल एकल के स्तर कितने होते हैं? ये होते हैं दो। नेक्स्ट है, द्विबिंदु वर्गीकरण के सातवें संस्करण में दशा संबंध के लिए योजक चिन्ह है। तो द्विबिंदु वर्गीकरण के सातवें संस्करण में दशा संबंध के लिए योजक चिन्ह क्या है? एकल उल्टा ऊर्ध्व चिन्ह, जोड़ने का चिन्ह, तिर्यक रेखा या समुच्चय चिन्ह। तो द्विबिंदु वर्गीकरण के सातवें संस्करण में दशा संबंध के लिए योजक चिन्ह होता है समुच्चय चिन्ह। नेक्स्ट है, द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में पूर्ववर्ती सामान्य एकलों को कैसे दर्शाया जाता है? तो द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में पूर्ववर्ती सामान्य एकलों को कैसे दर्शाया जाता है? रोमन कैपिटल, केवल रोमन स्मॉल, रोमन स्मॉल एवं भारतीय अरबी अंक या भारतीय अरबी अंक। तो द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में पूर्ववर्ती सामान्य एकलों को कैसे दर्शाया जाता है? तो ये केवल रोमन स्मॉल है उससे दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है, द्विबिंदु वर्गीकरण के छठे संस्करण की मुख्य वर्ग साहित्य में निम्नलिखित में से किसको दर्शाता है? लेखक पक्ष, कार्य पक्ष, भाषा पक्ष या स्वरूप पक्ष। तो द्विबिंदु वर्गीकरण के छठे संस्करण की मुख्य वर्ग साहित्य में निम्नलिखित में से किसको दर्शाता है? तो ये लेखक पक्ष है उसको दर्शाता है। नेक्स्ट है, द्विवर्गीकरण के अनुसार दर्शन शास्त्र विषय के लिए वर्ग संख्या है। तो द्विवर्गीकरण के अनुसार दर्शन शास्त्र विषय के लिए वर्ग संख्या है पी, क्यू, आर और एस। तो द्विवर्गीकरण के अनुसार दर्शन शास्त्र विषय के लिए आर है वो वर्ग संख्या है। नेक्स्ट है, द्विवर्गीकरण के अनुसार मुख्य वर्ग बी गणित में दर्शाता है अंकगणित, बीजगणित, विश्लेषण या ज्यामिति। तो द्विवर्गीकरण के अनुसार मुख्य वर्ग बी गणित में दर्शाता है, ये है ज्यामिति। नेक्स्ट, द्विबिंदु वर्गीकरण में उपयोग किए जाने वाला अंकन है। तो द्विबिंदु वर्गीकरण में उपयोग किए जाने वाला अंकन कौन सा है? शुद्ध, अशुद्ध, मिश्रित या इनमें से कोई नहीं। तो द्विबिंदु वर्गीकरण में उपयोग किए जाने वाला अंकन है मिश्रित। नेक्स्ट, द्विबिंदु वर्गीकरण निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति है? मुक्त पक्षात्मक पद्धति, लगभग पक्षात्मक पद्धति, परिगणनात्मक पद्धति या इनमें से कोई नहीं। तो द्विबिंदु वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस पद्धति से संबंधित है? तो ये है मुक्त पक्षात्मक पद्धति। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे librarian के आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप हमारे channel education with Poonam ma'am को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको Telegram पे मिल जाएगी। Telegram का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मैं Unacademy पे भी एजुकेटर हूँ, तो आप मुझे Unacademy पे भी फॉलो कीजिए। Unacademy पे भी मेरे द्वारा फ्री में जो कोर्सेज हैं वो आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। अगर आप Unacademy पे किसी भी टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड आई बी चूरू पचास चौहत्तर यूज़ कीजिए और टेन परसेंट का डिस्काउंट है वो प्राप्त कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.